Affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 25 जुलाई तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स से संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Olympic gold medalist Neeraj Chopra clinched the silver medal at the World Athletics Championships 2022 that held in which country? Olympic स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा ने किस देश में आयोजित विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में रजत पदक जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option C United States है। आपको जानना चाहिए वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप ये यूजिन ओरेगॉन यूनाइटेड स्टेट्स में आयोजित की जा रही है। इसमें भारत के नीरज चोपड़ा ने मेंस जेवलिन थ्रो इवेंट में सिल्वर मेडल जीता है। इन्होंने अपने चौथे प्रयास में 88.13 मीटर्स का थ्रो फेंका और भारत का जो 19 साल से इंतज़ार था वर्ल्ड चैंपियनशिप में मेडल जीतने का, उसको भी ख़त्म किया है। आपको जानना चाहिए साल 2003 में पेरिस में भारत की लॉन्ग जंपर अंजू बॉबी जॉर्ज ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। उसके बाद से ही भारत वर्ल्ड चैंपियनशिप में कोई मेडल नहीं जीत पाया था। आपको जानना चाहिए इस प्रतिस्पर्धा में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जो मेंस जेवलिन थ्रो इवेंट हुआ है, इसमें गोल्ड मेडल ग्रेनाडा के एंडरसन पीटर्स ने जीता है, जबकि चेक रिपब्लिक के जाकूब वार्लिच इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। साथ ही आपको जानना चाहिए अगर हम विमेंस इवेंट की बात करें जेवलिन थ्रो में, तो भारत की ओर से अन्नू रानी ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया, लेकिन ये कुछ खास नहीं कर पाई और ये सातवें नंबर पर रही है। आपको बता दें ये इनका सेकंड कंसेक्यूटिव फाइनल था। Which state won the most film friendly state award? किस राज्य ने मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी मध्य प्रदेश है। आपको जानना चाहिए साल 2020 के लिए अड़सठवें नेशनल फिल्म अवार्ड्स अनाउंस कर दिए गए हैं और 10 सदस्यीय जो एक पैनल था जिसको अध्यक्षता विपुल शाह ने की, इन्होंने अपनी report information and broadcasting minister Anurag Thakur को सौंपी।
इसमें बताया गया है कि Madhya Pradesh most film friendly state है और ये अवार्ड मध्य प्रदेश को दिया गया है, जबकि यहाँ पर स्पेशल मेंशन अवार्ड उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश को मिला है। आपको जानना चाहिए किश्वर देसाई की द लॉन्गेस्ट किस, इसे best book on cinema for the year मिला है। साथ ही मलयालम बुक एम टी अनुना वांगलुदे पुस्तकम और उड़िया बुक काली पेने कालीरा सिनेमा, इसको स्पेशल मेंशन दिया गया है। India and which country signed an MOU on wildlife conservation and sustainable biodiversity utilization. Bharat और किस देश ने वन्यजीव संरक्षण और सतत सतत जैव विविधता उपयोग पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी नामीबिया है। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और government of the Republic of Namibia, इन्होंने एमओयू साइन किया है on wildlife conservation and sustainable biodiversity utilization. इसके तहत भारत में चीता को इस्टेब्लिश किया जाएगा, इस्टेब्लिश माफ़ कीजिएगा, चीता को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, नामीबिया से लाई जाएंगे चीता, जिसे एनोनिक एसिनोनिक्स एसिनोनिक्स जुबेटस बोलते हैं, इसका ये साइंटिफिक नेम है, तो इसको भारत में इंट्रोड्यूस किया जाएगा। आपको जानना चाहिए साल उन्नीस सौ बावन में चीता एक्सटिंक्ट डिक्लेयर कर दिए गए थे भारत में, और अब मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में बारह अफ्रीकन चीता साउथ अफ्रीका से और आठ नामीबिया से लाए जा रहे हैं और अगले पाँच साल में लगभग पचास चीता भारत में इंट्रोड्यूस किए जाएंगे। आपको जानना चाहिए मध्य प्रदेश में जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं उनमें पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन भी चलाया जा रहा है और एक लोकल मास्कॉट शुभांकर भी बनाया गया है जिसका नाम है चिंटू चीता। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हाउ मैनी ट्वेंटी ट्वेंटी चीता आ रहे हैं, आठ नामीबिया से और बारह साउथ अफ्रीका से। कहाँ पर आ रहे हैं? कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में। बाकी नामीबिया के बारे में आप जानते हैं कि अबुजा यहाँ की कैपिटल है और करेंसी नायरा है। At the sixty eighth National Film Awards, Best Feature Film Award has been backed by. अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार किसके द्वारा प्राप्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है सुरराई पोत्रू। देखिए जो नेशनल फिल्म अवार्ड्स हैं उनमें best feature film award Tamil movie Soorarai Pottru को दिया गया है। इसके डायरेक्टर सुधा कोंगारा हैं। आपको बता दें ये जो मूवी है सुरराई पोत्रू, ये एयर डेक्कन फाउंडर जी गोपीनाथ इनकी लाइफ पर बेस्ड है। तानाजी द अनसंग वॉरियर, इसको अवार्ड मिला है for best popular film providing wholesome entertainment. आपको जानना चाहिए बेस्ट एक्टर अवार्ड फॉर 2020 ये दो लोगों को दिया गया है, एक तो सूर्या को इसी मूवी के लिए सुरराई पोत्रू और दूसरे हैं अजय देवगन, इनको दिया गया है तानाजी द अनसंग वॉरियर। तो जो बेस्ट एक्टर अवार्ड है इन दोनों के बीच में शेयर किया जाएगा। आपको जानना चाहिए अजय देवगन का ये तीसरा नेशनल अवार्ड है फॉर बेस्ट एक्टर और सूर्या का ये सेकंड नेशनल अवार्ड है। बात करें बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड की तो ये जीता है अपर्णा बाला मुरली ने, ये भी इन्होंने इस मूवी के लिए जीता है सुरराई पोत्रू के लिए। आपको जानना चाहिए मनोज मुंतशिर, इन्हें बेस्ट लिरिक्स के लिए अवार्ड दिया गया है for Hindi movie Saina. Music composer G V Prakash Kumar, इन्होंने national film award for best music direction दिया गया है। बाकी इसमें और भी कई सारे अवार्ड्स हैं, वो मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। महत्वपूर्ण जो कैटेगरीज हैं वो मैंने आपके साथ यहाँ पर डिस्कस कर दी है। Which cricketer has collaborated with Web3 fintech startup Believe.club and Web3 metaverse startup WIOM to launch the first sports city in the metaverse? Metaverse में पहला स्पोर्ट्स सिटी लॉन्च करने के लिए किस क्रिकेटर ने web three fintech startup Believe dot club और वेब थ्री मेटावर्स स्टार्टअप व्योम के साथ सहयोग किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी शिखर धवन है। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि शिखर धवन इंडियन क्रिकेटर, इन्होंने एक फिनटेक स्टार्टअप है बिलीव डॉट क्लब और एक मेटावर्स स्टार्टअप है व्योम, तो इसके साथ मिलकर मेटावर्स में फर्स्ट स्पोर्ट्स सिटी लॉन्च करने के लिए कोलेब्रेशन किया है। Which state has bagged the top rank in Niti Aayog's India Innovation Index 3 years in a row? किस राज्य ने लगातार तीन वर्षों में नीति आयोग के इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में शीर्ष स्थान प्राप्त किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी कर्नाटक है। तो टॉप फाइव स्टेट्स आपको हर रैंकिंग के देखने चाहिए, खास करके जो नीति आयोग द्वारा लॉन्च की जाती है, तो कर्नाटक, तेलंगाना, हरियाणा, महाराष्ट्र एंड तमिलनाडु। देखिए, नीति आयोग द्वारा इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2022 लॉन्च कर दिया गया है, रिलीज कर दिया गया है और मेजर स्टेट्स कैटेगरी में कर्नाटक पहली पोजीशन पर है। आपको बता दें कि जितने भी तीन एडिशन हुए हैं उनमें कर्नाटक ही टॉप पर रहा है। अगर हम बात करें north east and hill states category की तो मणिपुर नंबर वन पर है। बात करें अगर union territories and city states category की तो चंडीगढ़ नंबर वन पोजीशन पर है। आपको जानना चाहिए मेजर स्टेट्स कैटेगरी में कर्नाटक के बाद तेलंगाना, हरियाणा, महाराष्ट्र और तमिलनाडु हैं। और अगर हम बॉटम की बात करें तो छत्तीसगढ़ सबसे बॉटम पर है, फिर उड़ीसा, बिहार एंड गुजरात। यहाँ पर आपको जानना चाहिए इंडेक्स रिलीज़ किया गया नीति आयोग के वाइस चेयरमैन सुमन बेरी और इस मौके पर जो नीति आयोग के मेंबर हैं डॉक्टर वी के सारस्वत और सीईओ परमेश्वरम अय्यर और सीनियर एडवाइज़र नीरज सिन्हा ये भी मौजूद रहे।
तो देखिए ये जो थर्ड एडिशन है इसमें जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स है तो उसी के हिसाब से ये तैयार किया गया है, उसी के हिसाब से क्राइटेरियाज थोड़े बहुत बनाए गए हैं। और इसमें जो नंबर ऑफ़ इंडिकेटर्स हैं ये 36 से बढ़ाकर 66 कर दिए गए हैं और इन इंडिकेटर्स को 16 सब पिलर्स में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है और 7 की पिलर्स यहाँ पर शामिल हैं। तो ये भी आप देख सकते हैं, ये भी मैं आपके साथ टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। North east and hill states में मणिपुर टॉप पर है, यूटी एंड सिटी स्टेट्स में चंडीगढ़ नंबर 1 पर है। बाकी आपको जानना चाहिए इस इंडेक्स में ये भी बताया गया है कि भारत की जो अर्बन पॉपुलेशन है वो 1990 में 222 मिलियन थी और अब ये बढ़कर 2014 में 440 मिलियन हो गई है और ऐसा अनुमान लगाया गया है कि 2050 तक ये 814 मिलियन हो जाएगी। National flag adoption day of India is observed on dash every year. Bharat का राष्ट्रीय ध्वज दत्तक ग्रहण दिवस हर साल कब मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन ए जुलाई 22 है। तो देखिए 22 जुलाई को हर साल national flag adoption day of India ये ऑब्जर्व किया जाता है। ये किस लिए मनाया जाता है? क्योंकि हमारी स्वतंत्रता से एक महीने पहले यानी कि लगभग 22 जुलाई 1947 को जो ट्राई कलर है आज की प्रेजेंट फॉर्म में इसको एडॉप्ट किया गया था कॉन्स्टिट्यू कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा, इसको अपनाया गया था। आपको जानना चाहिए कि जो हमारा नेशनल फ्लैग है ये पिंगली वेंकैया द्वारा डिज़ाइन किया गया है, लेकिन जो इन्होंने डिज़ाइन किया था उसमें अशोक चक्र के बदले स्पिनिंग व्हील था। और जून 23 1947 को जो एक एडॉक कमेटी बनाई गई थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली द्वारा, तो उन्होंने स्पिनिंग व्हील को रिप्लेस कर दिया था अशोका चक्र से। Cricketer Lendl Simmons announced his retirement from international cricket. He plays for which country? Cricketer Lendl Simmons ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। वह किस देश के लिए खेलते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही answer option C West Indies है। तो देखिए वेस्ट इंडीज के टॉप ऑर्डर बैटर और veteran limited overs specialist Lendl Simmons, इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। आपको जानना चाहिए इन्होंने वेस्ट इंडीज के लिए 144 मैचेस खेले हैं तीनों ही फॉर्मेट में और 3763 रन बनाए हैं। तो 8 टेस्ट के लिए इन्होंने 68 वनडे और 68 ही T twenties. World drowning prevention day is held annually on which day? डूबने से बचाव का विश्व दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी जुलाई 25। देखिए वर्ल्ड ड्राउनिंग प्रिवेंशन डे जो कि अप्रैल 2021 में डिक्लेयर किया गया था, ये 25 जुलाई को हर साल मनाया जाता है। इसमें बताया गया है कि जो ड्राउनिंग है ये एक मेजर पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम है और लगभग 2,36,000 लोग जो है हर साल जो है डूब जाते हैं। और इसमें भी बताया गया है कि अनइंटेंशनल इंजरी डेथ की अगर हम बात करें तो उसमें थर्ड लीडिंग कॉज यही है ड्राउनिंग।
Michelle Obama is releasing a second book this fall, what is its name? Michelle Obama दूसरी किताब जारी कर रही है, इसका क्या नाम है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है, द लाइट वी कैरी। यहाँ पर आप इंग्लिश का स्टैंडर्ड देख रहे हैं। Michelle Obama is releasing a second book this fall. This fall का मतलब क्या है? दिस फॉल का मतलब है जो अब ऑटम सीजन आने वाला है। ऑटम मतलब जो पतझड़ वाला वो आता है ना, पतझड़ का सीजन आता है, शरद जिसे हम बोलते हैं, शरद ऋतु, तो वो सीजन आने वाला है, तो उसमें अपनी सेकंड बुक लॉन्च करेंगी। तो जो नॉर्थ अमेरिकन साइड में उसको इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, दिस फॉल। पत्ते झड़ते हैं ना उस वक्त, भूरे हो जाते हैं पत्ते का कलर चेंज हो जाता है सूखे सूखे से, तो वही है दिस फॉल इसका मतलब। तो ये स्टैंडर्ड होता है इंग्लिश का। देखिए, आप कोई चीज़ यदि सीखना चाहते हैं तो आपको खुद ही उसमें प्रयास करना पड़ेगा। अब मैं आपको अगर अपनी बात बताऊं तो मुझे वोकैब सीखने का बहुत शौक़ है और मैं अभी भी सीखता रहता हूँ और मेरी वोकैब काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। मतलब ये मैं तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, मैं एक हिंदी मीडियम से पढ़ा हुआ हूँ, सरस्वती विद्या मंदिर जो होते हैं उनसे, पर मेरी वोकैब पर एक अच्छी कमांड है। तो ये क्यों हुआ है? क्योंकि मेरा इसमें इंटरेस्ट है और कभी भी मेरा मन इससे हटा नहीं है। मैं जब ट्वेल्थ क्लास में था तभी से इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ता आ रहा हूँ और इस हिसाब से अब मेरे सामने जब न्यूज़पेपर आता है तो कुछ भी ऐसा नहीं होता कि हाँ ये मुझको नहीं मालूम है, कोई वर्ड आ गया या कोई सेंटेंस ऐसा आ गया। कभी-कभी हो जाता है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं होता, कभी-कभी हो जाता है। तो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि यदि आप जैसे आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, यदि आप सीरियसली चाहते हैं कि आप जनरल अवेयरनेस सेक्शन में अच्छा स्कोर करें, तो ये आपको खुद भी करना होगा। हम तो एक मीडियम आपको दे रहे हैं, एक सोर्स आपको दे रहे हैं, एक मटेरियल आपको दे रहे हैं, लेकिन क्या आप भी उतनी ही तैयारी कर रहे हैं? ये अपने आप से पूछिएगा। आप कुछ बच्चे ऐसे हैं दो दो से या फिर तीन साल से तैयारी कर रहे हैं और कई एग्ज़ाम में फ़ेल हो चुके हैं। आप खुद से पूछिए, क्या आप कभी जब एग्ज़ाम आप देने गए कैसा हुआ जब आप कह दें कि हाँ मैं हंड्रेड परसेंट तैयार था, एक दो दिन पहले तक मैं फ्री था, बिल्कुल कुछ भी ऐसा नहीं था कि जो मैंने छो-, छोड़ा हो और मैं पूरी तैयारी के साथ गया था तब भी मैं फेल हो गया। हो ही नहीं सकता, जो पूरी तैयारी के साथ गया है उसका सिलेक्शन हुआ है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, अगर आप फेल हो रहे हैं तो उसमें केवल और केवल आप ही की गलती है, क्योंकि हम तैयार नहीं थे। आप अब देख लीजिए, आपके एग्ज़ाम आएंगे, अब भी एक दिन पहले तक आपका कुछ ना कुछ छूटा रह जाएगा, ये पढ़ना है वो पढ़ना है, तो उस दिन का इंतज़ार क्यों कर रहे हैं? आज ही से उस चीज़ की शुरुआत कीजिए। अपने आप खोलिए, हिंदू बिजनेस लाइन खोलिए, और ये मिंट आता है, बिजनेस स्टैंडर्ड आता है, अपने आप खोलिए, देखिए, समझिए कि कौन-कौन सी फाइनेंस से संबंधित न्यूज़ है, बैंक से संबंधित न्यूज़ है। अपने आप भी तो देख सकते हैं आप। ज़रूरी है कि जो मटेरियल है बस उसी को ही पढ़ना है।
ठीक है, तो अगर अच्छा स्कोर करना है, मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी, एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने होंगे। नौकरी लेना इतना आसान नहीं है आजकल, तो इंटरेस्ट इसमें जगाइए तभी आप पढ़ सकते हैं। और मैं तो आपको इस तरह से बताता हूँ कि आपका इंटरेस्ट बना रहे, इसी तरह से लैंग्वेज ही बनाता हूँ। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखें, अपने आप से भी अच्छी मेहनत करें। खैर, तो अपने करंट अफेयर पर आते हैं। तो मिशेल ओबामा, तो इनकी एक बुक आ रही है द लाइट वी कैरी, और ये आने वाले कुछ महीनों में रिलीज़ हो जाएगी। आपको बता दें इससे पहले इनकी एक ये भी है बिकमिंग, ये मेमोआर है इनकी बिकमिंग, ये साल 2018 में रिलीज़ हुई थी। Sprint challenges are aimed at giving a boost to the usage of indigenous technology in the sprint challenge का उद्देश्य निम्नलिखित में से किसमें स्वदेशी तकनीक के उपयोग को बढ़ावा देना है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है इंडियन नेवी। जाने का महत्वपूर्ण है ये भी। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एन आई आई ओ यानी कि naval innovation and indigenisation, indigenisation organisation, ठीक है, तो इसकी एक सेमिनार है, इसको एड्रेस किया है, संबोधित किया है। और इस ऑर्गेनाइजेशन का, इस सेमिनार का जो नाम रहा वो है स्वावलंबन यानी कि सेल्फ रिलायंस। आपको जानना चाहिए इसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने स्प्रिंट चैलेंजेस इसको भी, इसका भी अनावरण किया है, अनवेल किया है। स्प्रिंट चैलेंजेस इसका जो मकसद है वो इंडियन नेवी में जो इंडिजिनस टेक्नोलॉजी है जो हमारे ही देश में बनी है उसके यूजेस को बढ़ाना है। तो इसके तहत जो एन आई आई ओ है जिसके बारे में हमने यहाँ पर बात की, ये डिफेंस इनोवेशन ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर इंडियन नेवी में 75 नई इंडिजिनस टेक्नोलॉजीज को इंडक्ट करेगा। तो इसी प्रोजेक्ट का नाम है sprint challenges. MSME banking conclave 2022 was organised by which agency? MSME banking conclave 2022 का आयोजन किस एजेंसी द्वारा किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा एमएसएमई बिजनेस फोरम इंडिया। देखिए प्रदीप कुमार दास जो कि चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं Indian renewable energy development agency limited के आई आर ई डी ए, इन्होंने एमएसएमई बैंकिंग कॉन्क्लेव 2022 को एड्रेस किया है, संबोधित किया है। आपको बता दें इसमें चीफ गेस्ट के तौर पर शामिल हुए union minister of state for finance doctor Bhagwat Karad. और इस एमएसएमई बैंकिंग कॉन्क्लेव को ऑर्गेनाइज किया गया एमएसएमई बिजनेस फोरम इंडिया के द्वारा। Natural farming conclave was organised in which city? प्राकृतिक खेती सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा सूरत। तो देखिएगा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने नेचुरल फार्मिंग कॉन्क्लेव इसको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू संबोधित किया है। ये कॉन्क्लेव सूरत गुजरात में ऑर्गेनाइज की गई। तो इस वाले टॉपिक में इतना ही था, क्योंकि पीआईबी में अगर आप देखें तो लगभग 200 से 300 हाँ वर्ड्स का ये पूरा एक आर्टिकल दिया हुआ है जो न्यूज़ आती है उसमें, पर उसमें वही है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने क्या क्या कहा उसमें, ऐसा कहा, उसमें कुछ ऐसा खास था नहीं, तो इतना ही जानने के लिए इसमें।
Department of Land Resources organised a national watershed conference in which city? भूमि संसाधन विभाग ने किस शहर में एक राष्ट्रीय वाटरशेड सम्मेलन आयोजित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी न्यू दिल्ली है। जानिएगा जो डिपार्टमेंट ऑफ लैंड रिसोर्सेज है इन्होंने नेशनल वाटरशेड कॉन्फ्रेंस को न्यू दिल्ली में आयोजित किया है और इस सेशन को प्रिसाइड ओवर किया है गिरिराज सिंह ने, जो कि union minister for rural development and Panchayati Raj हैं। ये जो कॉन्फ्रेंस है ये बेसिकली तीन थीम पर फोकस्ड रही, प्रोडक्शन सिस्टम्स, स्प्रिंग शेड डेवलपमेंट और Amrit Sarovar in watershed project areas. साथ ही आपको जानना चाहिए महत्वपूर्ण फैक्ट, ये इसी आर्टिकल में दिया हुआ था कि भारत ने एक लक्ष्य बनाया कि 2030 तक जो हमारी डिग्रेडेड लैंड है उसको रिस्टोर किया जाए, 21 मिलियन हेक्टेयर से 2030 तक 26 मिलियन हेक्टेयर कर दिया जाए। National Health Authority commenced commenced the first hackathon under the ABDM hackathon series in. राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने किस स्थान पर ABDM हैकाथॉन श्रृंखला के तहत पहला हैकाथॉन शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है पुणे, महाराष्ट्र। देखिए नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने first hackathon under the Ayushman Bharat digital mission hackathon इसको ऑर्गेनाइज किया है। कहाँ पर? Smart city operation centre Pune, Maharashtra में, हाइब्रिड फॉर्मेट में, यानी कि ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। तो ये जो हैकाथॉन है ये Ayushman Bharat digital mission ABDM इसके तहत ऑर्गेनाइज की गई है। किसके साथ मिलकर? Pune municipal corporation and Pune smart city development corporation limited के साथ मिलकर। आपको जानना चाहिए नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के chief executive doctor R S Sharma है। Which ministry has been ranked at 1 under the Central Ministries portal in a National E-Governance Service Delivery Assessment conducted recently? हाल ही में आयोजित राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सेवा वितरण मूल्यांकन में केंद्रीय मंत्रालय के पोर्टल के तहत किस मंत्रालय को प्रथम स्थान दिया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। जानिएगा national e governance service delivery assessment ये department of administrative reforms and public grievances द्वारा इसको कंडक्ट किया गया है और नास्कॉम और KPMG के साथ मिलकर। तो इसमें बताया गया है कि सेंट्रल मिनिस्ट्रीज पोर्टल में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स पहली नंबर पर रहा है और digital police portal of national crime records bureau ये दूसरे नंबर पर रहा है। Who has been appointed as member of the Union Public Service Commission? संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है राज शुक्ला। जानिएगा former army training command chief lieutenant general Raj Shukla Raj Shukla retired. तो ये union public service commission UPSC के मेंबर अपॉइंट किए गए हैं। आपको जानना चाहिए जो सैंक्शनड स्ट्रेंथ है यूपीएससी की टेन, तो इसमें अब एक चेयरपर्सन हो गए हैं और इनके शामिल होने के साथ अब छः मेंबर हो गए हैं। एक तो चेयरपर्सन है और सिक्स मेंबर्स हैं और सैंक्शन स्ट्रेंथ कितनी है टेन। देखिए नौ से ग्यारह हो सकती है, ऐसा जरूरी नहीं है कि दस ही होगी है, ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में कोई स्पेसिफिक नहीं दिया गया है कि कितनी है, तो नौ भी हो सकते हैं, ग्यारह भी हो सकते हैं। फिलहाल जो सैंक्शन स्ट्रेंथ है वो टेन है। बाकी आपको जानना चाहिए यूपीएससी के चेयरमैन मनोज सोनी हैं और हेडक्वार्टर्स तो न्यू दिल्ली में है, आप जानते ही हैं। बाकी यूपीएससी के बारे में आपको जानना चाहिए कि आर्टिकल 315 से 323 ये यूपीएससी की composition, appointment, removal of members और पावर्स, फंक्शंस इसके बारे में बताता है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो चेयरमैन है और मेंबर्स ऑफ द कमीशन है, जो इसके यूपीएससी के मेंबर्स और चेयरमैन, ये छः साल के लिए या फिर पैंसठ साल तक की उम्र, दोनों में से जो भी जल्दी आ जाए तब तक के लिए अपना जो है इसमें इनका कार्यकाल रहता है। How many regional trade agreements या free trade agreements have been signed by India with various countries regions? Bharat ने विभिन्न देशों क्षेत्रों के साथ कितने क्षेत्रीय व्यापार समझौते, मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन बी है थर्टीन। तो देखिए भारत ने थर्टीन रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट्स और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स किए हैं अलग अलग कंट्रीज़ के साथ, रीजन्स के साथ, जैसे जापान, साउथ कोरिया और आसियान रीजन की जो कंट्री है उनके साथ, शार्क कंट्रीज़ के साथ, मॉरिशस, यूएई, ऑस्ट्रेलिया, इनके साथ। साथ ही six preferential trade agreements PTAs ये भी भारत ने साइन किए हैं। The Union Cabinet has approved an MOU in the field of judicial cooperation between India and which country? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और किस देश के बीच न्यायिक सहयोग के क्षेत्र में एक समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन बी है मालदीव्स। देखिए जो यूनियन कैबिनेट है जिसकी अध्यक्षता प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा की गई, इन्होंने जुडिशियल कोऑपरेशन के क्षेत्र में इंडिया और judicial service commission of the Republic of Maldives इसके बीच में एमओयू को एक मंजूरी दी है। आपको जानना चाहिए आठवां एमओयू है भारत और किसी और कंट्रीज कंट्री के बीच में जो कि जुडिशियल कोऑपरेशन के बीच में साइन किया गया, मतलब जुडिशियल कोऑपरेशन के फील्ड में साइन किया गया है। मालदीव्स की बात करें तो कैपिटल माले है, करेंसी यहाँ की मालदीवियन रुपया है एंड डॉलर भी चलता है यहाँ पर जो रिजॉर्ट्स वगैरह हैं, और प्रेसिडेंट हैं Ibrahim Mohamed Solih. Which of the following has become the first major port of the country to become 100% landlord port? कौन सा बंदरगाह देश का पहला ऐसा बंदरगाह बन गया है जिसके बुनियादी ढांचे पर बंदरगाह प्राधिकरण का शत प्रतिशत मालिकाना हक है और प्राधिकरण के नियमों का ही पालन किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा G N J N P T. देखिएगा जवाहरलाल नेहरू पोर्ट नवी मुंबई महाराष्ट्र में है, तो ये पहला मेजर पोर्ट बन गया है हमारे देश का जो कि हंड्रेड परसेंट लैंडलॉर्ड पोर्ट है।
जो भी इसकी बर्थ्स हैं इसको पीपीपी मॉडल पर ऑपरेट किया जा रहा है। ये पीपीपी मॉडल क्या है, कई बार इंटरव्यू का काफ़ी अच्छा क्वेश्चन रहता है, इंटरव्यू में पूछ लेते हैं, चाहे आप बैंकिंग के हों या फिर किसी भी क्षेत्र के हों, मतलब अच्छे स्टैंडर्ड जॉब के अगर इंटरव्यू दे रहे हैं तो पूछ लेते हैं कि पीपीपी पार्टनरशिप मतलब जो मॉडल है इससे क्या मतलब है। पीपीपी का मतलब होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। इसका मतलब क्या होता है, गवर्नमेंट गवर्नमेंट और जो प्राइवेट सेक्टर कंपनी है उसके बीच में एक कोलेबोरेशन करना और उसके तहत कई तरह के प्रोजेक्ट्स को पूरा करना। मान लीजिए कोई गवर्नमेंट है किसी राज्य की या किसी देश की, तो उसके पास इतना फंड नहीं है कि वो रोड बना सके, तो वो किसी प्राइवेट कंपनी को देख लेता है कि हाँ इस प्राइवेट कंपनी के पास पैसा है और ये प्राइवेट कंपनी इसमें पैसा लगा सकती है, तो दोनों एक एमओयू साइन करते हैं और जो प्राइवेट कंपनी है वो उसमें जो भी फाइनेंस का काम है उसको, उस हाईवे को बनाने का काम है और जो भी ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क है और जो, जो भी उसमें चाहिए बनाने के लिए वो सब काम वो कंपनी देखती है और गवर्नमेंट जो है उसमें अपना जो भी पेपर वर्क है, मैनेजमेंट वगैरह है उस चीज़ का वो देखती है। और साथ ही अब इसमें प्राइवेट कंपनी को क्या मिलता है, प्राइवेट कंपनी को कुछ ना कुछ प्रॉफिट उसमें दे दिया जाता है। जैसे अब रोड चालू हो गई, उसके बाद फिर वहाँ पर टोल बन जाते हैं, जो टोल टैक्स हम लेते हैं, तो उसका जो है पचास साल के लिए, निन्यानवे साल के लिए उस कंपनी को दे देते हैं कि आप जो टोल है वो इतना आप जो है कलेक्ट करना, ये आपको फ़ायदा हो जाएगा इससे, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि एक तो फंड की कमी नहीं होती, प्रोजेक्ट रुकते नहीं है, क्योंकि जो प्राइवेट कंपनी है वो तो पैसा लगा ही रही है, उसके पास है पैसा तभी तो लगा रही है, तो प्रोजेक्ट पूरा करके ही मानेगी, है ना। उसके बाद क्योंकि उसको टोल टैक्स करना है, टोल टैक्स वो उसको प्राप्त होगा। तो ये होता है पीपीपी पार्टनर जो पार्टनरशिप यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। तो ये किसी भी क्षेत्र के लिए हो सकता है, ऐसा जो नहीं, जैसे ये पोर्ट है, अब यहाँ पर पोर्ट पे जो भी पोर्ट में भी एक अच्छा खासा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होता है, पोर्ट को हैंडल करना इतना आसान बात नहीं है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। तो ये किसी में भी हो सकता है, पोर्ट है, रोड है, एयरपोर्ट है, कोई बिल्डिंग है उसमें। बाकी आपको जानना चाहिए, ये ये भी आपको जानना चाहिए। देखिए ये एक अलग से मैंने ये ऐड किया है, ये भी ऐड, ये दोनों मैंने ही ऐड किए हैं, न्यूज़ तो केवल इतनी थी। तो ये दोनों चीज़ें मैं आपको क्यों ऐड करता हूँ, क्योंकि मुझको अच्छा लगता है आप लोग सीखें कुछ। अगर आप अपना टाइम यहाँ पर दे रहे हैं और ट्रस्ट करते हैं कि हाँ हम यहाँ पर current affairs funda पर पढ़ने आ रहे हैं तो कुछ सीख कर जाएँ, इसलिए मैं ये सब ऐड करता हूँ। और इसमें समय भी लगता है, कोई इतना ही थोड़ा ना लिखा होता है, ये मैं अलग अलग ट्रिम करके अलग अलग सोर्सेज से जोड़कर तब एक सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पर लाता हूँ केवल आप लोगों के लिए, ताकि आप सीख कर जाएँ। तो इसलिए आप लोगों का भी दायित्व बनता है कि आप करंट अफेयर्स डेली देखें और शेयर करने की तो बात खैर दूर है, शेयर तो बहुत कम करते हैं।
मतलब इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, कोई शिकायत वाली बात नहीं है। शेयर कौन करता है, कोई नहीं करता इतना, ठीक है। बस ये है कि आप डेली आएँ, देखें, अच्छे से समझें। देखिए मैं ये बताना चाह रहा हूँ आपको कि 7517 किलोमीटर की भारत की जो है कोस्ट लाइन है, है ना, मेनलैंड और जो आईलैंड वगैरह मिलाकर। तो ये भी जो है कंट्री के ट्रेड में एक काफ़ी महत्वपूर्ण नेचुरल रिसोर्स होता है। जो हमारी कोस्ट लाइन है ये भी एक नेचुरल रिसोर्स है, कोस्ट लाइन जो हमको मिली हुई है। तो इसमें हमारे पास भारत में 12 मेजर पोर्ट्स हैं, कभी-कभी 13 भी आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ जो इंडिया 2022 बुक है उसमें 12 मेजर पोर्ट्स ही लिखे हुए हैं। कभी-कभी आपको PIB में 13 देखने के लिए मिल जाते हैं और 200 नॉन मेजर पोर्ट्स हैं। अब जो 6 मेजर पोर्ट हैं जो कि हमारे ईस्ट कोस्ट में है, ये कोलकाता, पैरादीप, विशाखापट्टनम, कमराजर जिसे एन्नौर पोर्ट बोलते हैं, चेन्नई, वीओ चिदम्बरनर और ये सभी ईस्ट कोस्ट पर हैं, ठीक है। कितने हो गए? 6। और जो बाकी के अब बचे 6, ये कौन से हैं? कोचिन, न्यू मंगलोर, मोरमुगांव, मुंबई, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट और दीनदयाल जिसे पहले कांदला पोर्ट कहते थे, ये सभी वेस्ट कोस्ट पर हैं। तो पोर्ट से क्वेश्चन बन जाता है स्टैटिक, चाहे आप बैंकिंग में वो पूछ लेते हैं कि मेजर पोर्ट कितने हैं या फिर ये वाला पोर्ट कहाँ पर स्थित है, ऐसे पूछ लेते हैं। चलिए प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Which day is celebrated as World Day for International Justice? 17th of July. Which ministry in June 2022 launched National Air Sport Policy 2022? Union Ministry of Civil Aviation. Name the player of the match and the player of the series respectively in India versus England Royal London ODI series. So man of the match Rishabh Pant रहे और man of the series Hardik Pandya. As per Institute for Economic, uh, as per the Institute for Economics and Peace Global Peace Index 2022, Iceland has been named the most peaceful country. What is India's rank? तो भारत की रैंक 163 में से 135 है और सबसे लीस्ट पीसफुल कंट्री है अफगानिस्तान। तो ये इंडेक्स इसके द्वारा जारी किया गया है Institute for Economics and Peace के द्वारा। In July 2022, who became the first Indian male long jumper to, qualif- to qualify for World Athletics Championships final but finished 7th in the finals World Athletics Championship at Eugene, USA? Answer is Murali Sreeshankar. और ये कहाँ से हैं? केरल से हैं। लास्ट क्वेश्चन था हमारा, an employer is expected to deposit the combined contribution with employees to the employee state insurance fund within 15 days of the last day of the calendar month. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिए हैं। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। व्हाट इज इंडिया स्टैक? अगर आपको क्वेश्चन इसका आंसर मालूम होगा तो कीजिएगा, वरना मैं आपको संक्षिप्त रूप में बता दूंगा। Name the CEO of Prasar Bharati. Cheteshwar Pujara is the captain of which county cricket club? 65th National Fish Farmers Day was celebrated on this day in July 2022. As per the latest ISFR 2021, the total forest cover of the country is, ये जो लिखा है number hectare, which is what percent of the geographical area of the country?
फिर है the Prime Minister Narendra Modi attended the first Arun Jaitley memorial lecture. The keynote address at the first AJML was delivered by Tharman और शनमुगरत्नम। ठीक है, तो ये इन्होंने इस फर्स्ट अरुण जेटली मेमोरियल लेक्चर को डिलीवर किया है। आपको बताना है कि ये किस देश की गवर्नमेंट में सीनियर मिनिस्टर हैं। तो कोशिश कीजिएगा इन छः क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, और अगर एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप ज़रूर से बताया करें। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसे आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.